Hello everyone, I am Abhishek और आज मैं आपको ये सेटअप दिखा रहा हूँ, नेचुरल टैंक जो मैंने अपने हाथों से बनाया है और ऐसे कई टैंक्स मैं बना चुका हूँ। आपको मैं पहले इस टैंक का पूरा व्यू दिखाता हूँ, फिर मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा हम इस खूबसूरत टैंक को कैसे बना सकते हैं या इससे भी खूबसूरत टैंक बना सकते हैं। देखिए, एक बार आप इस सेटअप को देख लीजिए। देखिए, इसमें नेचुरल प्लांट्स लगे हुए हैं, नेचुरल आपकी सॉइल है, लॉर्ड विष्णु है इसमें, यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं। और इसके अंदर कलर्ड फिशेज हैं छोटी छोटी, और देखिए कितने खुशी से घूम रही हैं पूरे घर में अपने, इनका नेचुरल हैबिटेट। आप इस तरीके का टैंक घर में बैठ के बहुत ही आराम से बना सकते हैं। मार्केट में ये बहुत ही कॉस्टली मिलते हैं, बारह पंद्रह हज़ार से इनकी स्टार्टिंग है अगर इतना बढ़िया सेटअप है तो। लेकिन मैं आपको जो तरीका बताऊंगा, आप उससे घर बैठे छः से आठ हज़ार में इस टैंक को बना सकते हैं। अब देखिए आप क्या किया है मैंने इस टैंक में। इस टैंक में आपको एक ये मोल्डेड टैंक चाहिए होगा, ये आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल है या आप हमसे भी खरीद सकते हैं। एक इसकी यूवी लाइट आती है जो इसमें कंपलसरी है, इसी से आपके प्लांट्स की ग्रोथ होगी, वरना प्लांट्स ग्रो नहीं करेंगे। और एक इसमें फिल्टर लगता है जो कि ये है, काफ़ी छोटा सा लगता है पानी को क्लीन करने के लिए, जिससे ये पानी क्लीन रहता है हरदम। बस इतनी सी चीज़ें इसमें लगनी है। उसके बाद सॉइल आपकी जो लगेगी, सॉइल के बाद आपको प्लांट्स जो लगाने हैं, प्लांट्स बाद में लगेगा, प्लांट सेकेंड सेटअप में लगता है। और उसके बाद आप ऐसे फिशेस कलरफुल डाल करके इतना खूबसूरत सेटअप बना सकते हैं। देखिए मैंने इसको अपने ऑफिस में एक कॉर्नर में रखा है। आप भी अपने यहाँ घर में, ड्राइंग रूम में, ऑफिस में, कहीं पे भी ऐसा सेटअप बना सकते हैं और बहुत ही इजी है। लोगों को लगता है कि नेचुरल टैंक में बहुत प्रॉब्लम है, प्लांट्स नहीं चलते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये देखिए आप, डेढ़ महीने का सेटअप है, डेढ़ महीने पहले इसको मैंने लगाया था, छोटे-छोटे प्लांट्स लगाए थे और आज इनकी ग्रोथ ऐसी है। और आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आप ये टैंक कैसे बना सकते हैं, इससे भी खूबसूरत टैंक आप बना सकते हैं अपने घर में। देखिए मैंने बैम्बू की स्टिक्स भी यूज़ की हुई हैं इसमें। आप इसमें जो है कोई भी डेकोरेटिव पीस लगा सकते हैं या लॉर्ड बुद्धा को लगा सकते हैं बीच में। मैंने यहाँ पे लॉर्ड विष्णु को लगाया है।
क्योंकि मैं इन्हें वर्शिप करता हूँ। और देखिए साइड में दोनों तरफ़ बैम्बू की स्टिक्स लगी हुई हैं और ये खूबसूरत सा सेटअप रेडी हो गया है। आपको मैं अगले वीडियो में बताऊँगा आप कैसे इसको घर बैठे बना सकते हैं। और मेरा अगला वीडियो का आप वेट करें और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्लीज़ प्लीज़ प्रेस करें। और ऐसे वीडियोस मैं अपडेट करता रहूँगा। मैंने काफ़ी नेचुरल टैंक्स बनाए हैं। मैं कल या परसों में आपको एक इससे बड़ा सेटअप दिखाऊँगा जो मैंने अपने ड्राइंग रूम में बना रखा है। Thank you so much.